रेलवे की विंडो रिजर्वेशन के लिए अब आपको लंभी लंभी लाईनों में लगने की ज़रूत नहीं है क्योंकि खंड़वा के के वल राम परसिथ सकलेचा स्टेशनरी के सामने खंड़वा रेलवे रिजर्वेशन सेंटर खुला है यहां पर आकर आप विंडो रिजर्वेशन की सेवाई ले सकते हैं अधिक जानकारी के लिए दिये गए नंबर पर संपर कर सकते हैं और मौके पर जाकर दुकान पर जाकर टिकेट भी बनवा सकते हैं श्री दादाजी धूनी वाले आश्रम में बड़े दादाजी श्री केश्वनंद माहराज की बरसी पर कल गुरुवार को बहुत ही उत्सा देखने को मिला सुबह से रात तक लगबग 40,000 से अधिक शद्धालूँ ने बड़े और छोटे दादाजी की समाधी के साथ ही मा नर्मदा के दर्शनकर धूनी माई में हवन किया दर्शन के लिए दिली, चिंदवाडा, नाकपूर, बैतूल, सागर, पांडूरना, एमदबाद, पूने, जलगाओ, अमरावती, सहित, अन्नेक शेत्रों के शद्धालू आए रात चाड़े आठ बजे मंदिर में बड़ी आरती हुई, एक सो आठ दीपक से की गई इस आरती में सैंकडों शद्धालू शामिल हुए रात में बड़ी आरती के बाद मंदिर परिसर में भंडारा भी किया गया इसमें सैंकडों लोगों ने परसादी ग्रहन की ढाई कवंटल बूंदी सुबहे दो कवंटल और शाम को चार कवंटल आठे की पूरी की परसादी बंडारे में समर्पित की गई आपको बता दें कि मंदिर परिसर में शद्धालूं की काफी रौनक रही आरती में सैंकडों लोग शामिल हुए और दादा जी के बहानों के साथ ही डंडे तकत के भी दर्शन लोगों ने इस दोरान किये सुबाश नागोरी ट्रस्टी श्री धूनी वाले दादा जी आश्रम ने बताया कि सुबह से रात तक करीब 40,000 शद्धालूं ने दादा ये मंदिर में दर्शन किये गुरू पुर्णिमा पर बहार के लोग नहीं आ सके थे इसलिए आज मंदिर में देश के विभिंत स्थानों से भी शद्धालू दादा जी के दर्शन करने आए कल बहुत ही शांदार महोल दादाई मंदिर में देखने को मिला दादा जी के करपा और आशिरवात उनके शद्धालू सहीत खंडवा मद्ध प्रदेश और देश दुनिया पर बना रहे सभी ने यही मंगल कामना की और कोरोना नामक इस मा मारी से पूरी दुनिया को मुक्ती मिले इसकी कामना भी दादा जी महाराच से लोगों ने की झाल प्रदेश मारी से जादा जी महाराच